तो वेलकम है दोस्तों, आज हम लोग जानने वाले हैं SKMU Dumka semester 1 and 2 का एक syllabus इंग्लिश और हिंदी का, ठीक है। और इसको हम लोग बोलते हैं AEC paper. तो देखिए आपका AEC paper भी है। चलिए सेमेस्टर 1 का तो अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, सेमेस्टर 2 के बच्चे कंफ्यूज है ना। तो आपका ऑनलाइन डेट शुरू हो गया है, मैं बता दे रहा हूँ, फिर से फिर से बता देता हूँ। आपका 18 तारीख लास्ट डेट है, उसके बाद फॉर्म का फाइन लगेगा, ठीक है। तो ऑनलाइन करवा लीजिए, फिर से ऑनलाइन कराना होगा फॉर्म फिलअप, ठीक है। और देखिए आपका एक पेपर है यहाँ पे इंग्लिश का पेपर, ठीक है। इसी को बोलते हैं हम लोग AEC paper English, AEC paper English. AEC का फुल फॉर्म होता है ability enhancement course, semester 1 और 2 के लिए। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं, दोनों के लिए काम में देगा, ठीक है। हिंदी भी है और इंग्लिश भी है। पहले हम लोग इंग्लिश का ही जानेंगे और हिंदी का अभी हम नहीं दिखाएंगे, बस हिंदी का एक syllabus का एक झलक दिखा दूंगा, बाकी PDF मैं दे दूंगा, ठीक है। सेमेस्टर 1 में हम लोगों ने कर लिया था हिंदी का, और इसका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी मैंने दे दिया है। अब चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे आता है दोस्तों हमारा पेपर, ठीक है। सेमेस्टर 1 और 2 दोनों का दे दिया है यार, अलग अलग करके देता तब ना, एक ही साथ मिक्स करके दिया है। पेपर का नाम है आपका कम्युनिकेटिव इंग्लिश, ठीक है। इसी पेपर में कम्युनिकेटिव इंग्लिश पढ़ना है और फुल मार्क्स है आपका 50, क्वालिफाइंग मार्क्स है 20। अब पेपर सब्जेक्टिव आएगा ऑब्जेक्टिव, पहले यही बात कर लेते हैं। चलिए तो देखिए आपका जो पेपर है कुछ इस टाइप से यहाँ पे सेट किया जाएगा। जैसे देख रहे हैं यहाँ पे बोला गया है कि आपके दो मार्क्स वाले कितने क्वेश्चन आएंगे, 5। दो मार्क्स वाले 5 क्वेश्चन आएंगे, ठीक। 5 मार्क्स वाले कितना क्वेश्चन आएंगे, तो ये आएंगे आपके 2, ठीक। ये हो जाएगा ग्रुप ए, जिसमें आपका कुल मिला के 20 मार्क्स हो जाएगा, ठीक है। ग्रुप ए कितना मार्क्स का, 20 मार्क्स का। 5 मार्क्स वाले सॉरी 5 मार्क्स वाले 2 और 2 मार्क्स वाले 5, ठीक है। यानी कि इसमें भी 10, इसमें भी 10, 20 मार्क्स का हो गया। जो 30 मार्क्स बचा है वह 10 मार्क्स वाले टोटल 5 क्वेश्चन आएंगे, जिसमें से किसी 3 को आपको बनाना होगा, समझ गए। 10 नंबर या 5 को आएगा, 3 को बनाना पड़ेगा। तो ये 50 नंबर आपके एग्जाम में इस टाइप से आएंगे सेमेस्टर 1 और 2 दोनों के लिए, ठीक है। और इसको पास करने के लिए आपको 20 नंबर लाना होगा, पेपर लिखित रूप में होगा, ठीक है। अब चलिए देख लेते हैं। तो ये है आपका हिंदी का syllabus, MIL Hindi, ठीक है। अब हम लोग इंग्लिश का देख लेते हैं, क्योंकि इंग्लिश में थोड़ा सा डिस्कस भी करेंगे। इसमें है यूनिट 1 लिसनिंग स्किल, यानी कि सुनने की जो क्षमता होती है हमारी, सुनने का कौशल, ठीक है। इसमें आपको जानना है प्रिंसिपल ऑफ गुड लिसनिंग, अच्छे जो सुनते हैं, क्या बोलेंगे, अच्छे गुनने का सिद्धांत, ठीक है। फिर है हमारा बैरियर टू लिसनिंग, यानी कि सुनने में जो जो बाधाएं आती हैं वो फिर पढ़ना है। फिर पढ़ना है हमारा एकेडमिक लिसनिंग, जिसमें आपका लेक्चर, टॉक्स एंड प्रेजेंटेशन, इन सब के बारे में जानना है। आगे देखते हैं तो फिर है हमारा यूनिट 2, जिसमें आपको स्पीकिंग स्किल के बारे में पूछा जाएगा। स्पीकिंग स्किल, इसमें है आपका इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन, दूसरा है आपका personal interview and group discussion, और तीसरा है आपका पब्लिक स्पीच प्रेजेंटेशन, ठीक है।
स्पीकिंग स्किल यानी कि जो बोलने की कौशल है, बोलने का कौशल, इसमें आपको ये तीन यूनिट यूनिट टू में तीन पॉइंट पढ़ने हैं, ठीक है। फिर है हमारा यूनिट थ्री और इसमें पढ़ना है आपको skill related to reading and comprehension, ठीक है। इसमें हमारा है कॉम्प्रिहेंशन, क्लोज रीडिंग, दूसरा है हमारा समरी पैराग्राफ, सॉरी समरी पैराफ्रेजिंग और तीसरा है हमारा नोट मेकिंग। ये आपके तीन यूनिट्स पढ़ने हैं इसमें। यूनिट थ्री में ये भी तीन यूनिट पढ़ना है। नोट कैसे बनाइएगा, समरी कैसे करते हैं, समरी बनाते हैं ना बस, ठीक है। क्लोज रीडिंग, कॉम्प्रिहेंशन जिसमें आपको यहाँ पे क्या आएगा और वही आएगा पैसेज वगैरह। फिर राइटिंग स्किल, राइटिंग स्किल में दोस्तों आपका जो है यहाँ पे राइटिंग लेटर, लेटर लिखने को आएगा या फिर ईमेल लिखने को, ठीक है। फॉर्मल एंड इनफॉर्मल, फॉर्मल मतलब कि औपचारिक, इनफॉर्मल मतलब आप अपना सब तरह का भाषा का प्रयोग कर सकते हैं, गाली गलौज भी <laughs> मतलब वैसा गाली गलौज नहीं, अपने दोस्त को जैसा लिखिएगा। और फॉर्मल मतलब आप किसी ऑफिस में लिख के जमा दे रहे हैं, ठीक है। फिर है हमारा रिपोर्ट राइटिंग, रिपोर्ट राइटिंग भी लिखने का आएगा एग्जाम में, टाइप किस टाइप का होता है, ठीक है, बेसिक फॉर्मेट क्या होता है, स्टेप्स ऑफ रिपोर्ट राइटिंग, इन सब के बारे में जानना है। फिर आपको जानना पड़ेगा राइटिंग पर्सनल प्रोफाइल्स, ठीक है, राइटिंग पर्सनल प्रोफाइल्स, इसमें आपको रिज्यूम, बायोडाटा और सीवी यानी कि करिकुलम विटा, इन सब के बारे में जानना है। बस दोस्तों इतना ही जानना है, ठीक है। चलिए अब एक एक करके मैं धीरे धीरे आप लोगों का सेमेस्टर टू का सिलेबस लाना शुरू कर दूंगा और सेमेस्टर वन का भी, ठीक है। तो सेमेस्टर वन में जितने भी लोग हैं और सेमेस्टर टू में सबका सिलेबस एक कर दिया है <laughs> गुड़ माटी एक कर दिया है इन लोगों ने, मतलब पता ही नहीं चल रहा है कि आदमी पढ़े तो क्या पढ़े और करे तो क्या करे, लिखता तब ना दोनों का एक। अब क्वेश्चन देखिए, हिंदी वाला भी देख लीजिए थोड़ा सा, ये आपका यूनिट वन है जिसमें ग्रामर है, ठीक है। हिंदी भाषा की परिभाषा, भाषा के विविध रूप, हिंदी की विशेषताएं, प्रतिवेदन, ज्ञापन, संप्रेषण। और दूसरा है हमारा ये ग्रामर जिसमें कारक, संधि, मुहावरे, पर्यायवाची शब्द, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, ये सारे पूछे जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे सेमेस्टर वन एंड टू दोनों के लिए है, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अब ये जितने भी टॉपिक हैं ये सभी टॉपिक आप गूगल से पढ़ लीजिएगा, गेस पेपर है तो गेस पेपर से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और इसका PDF अगर आपको चाहिए तो PDF मैं वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा PDF। एंड धीरे धीरे आप लोग का भी आ, दे दूँगा। एग्जाम की बात करें तो आप लोग का एग्ज़ाम जो है अप्रैल में होगा, ठीक है, संभावित तिथि है अप्रैल।